हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका Apnakitchen recipes में। तो जैसे कि मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि हमने सोट वाली चटनी घर पर ही बनाई है, तो अब हम देखते हैं हमने सोट वाली चटनी बनानी कैसे है। बहुत ही सिंपल है, ज़्यादा कुछ नहीं करना। हमने लेनी है यहाँ पर सबसे पहले सोट, गुड़, ये है हमारी imli जो कि एक दो घंटे पहले फ्लो करके रख दी थी। ये हमारे आठ से दस खजूर, ये लाल मिर्च पाउडर, ये है नमक, ये हमारे मगज़, ये ऑरेंज फूड कलर है। अब हम इन सभी चीज़ों की हेल्प से बनाने वाले हैं सोट वाली चटनी। सबसे पहले हमें खजूर की गुठलियों को निकाल लेना है और उसका एक पेस्ट बना लेना है। हमारा पेस्ट बन करके हो गया है तैयार। अब हमने imli के पानी को पहले ही एक भगोने में निकाल लिया था, अब उसी में हम डाल देंगे इस पेस्ट को। अब हमने इसमें डालना है गुड़, जो कि हमने 300 ग्राम लिया है। अब इसे हमें मेल्ट होने देना है। मेल्ट होने के बाद इसमें डाल देंगे हम लाल मिर्च पाउडर। इसमें एक चुटकी नमक डालना है, ज़्यादा नमक नहीं डालना। इसमें डालेंगे दो चम्मच सोट, आधा चम्मच ऑरेंज फूड कलर। अब हम इन सब चीज़ों को अच्छे से 10 मिनट तक पकाएंगे और लो फ्लेम पर ही पकाएंगे, हाई फ्लेम नहीं करना है। और बीच-बीच में चमचे से चलाते रहें ताकि हमारी सोट की चटनी लगे नहीं। अब इसमें फाइनली हमने इसमें मगज़ डाल देने हैं। अब हमारी चटनी बनकर हो गई है तैयार। हम चटनी को थोड़ा सा पतला ही रखेंगे क्योंकि चटनी रखने के बाद गाढ़ी हो जाएगी, इसीलिए हमने इसे थोड़ा सा पतला रखा था। आप देख सकते हो कि हमारी चटनी बहुत ही अच्छी लग रही है। अगर आपको हमारी चटनी पसंद आई हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और घर पर एक बार आप भी ज़रूर ट्राई करें।